नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एग्ज़ाम वॉरियर में। तो ये हिमाचल प्रदेश पुलिस कांस्टेबल की क्लास नंबर दो है। तो सबसे पहले बात करते हैं जो क्वेश्चन मैंने आपको करने को दिए थे। तो पहला क्वेश्चन आपका ये है, इसमें क्या करना था, सबसे पहले आपने जो मैंने आपको वी बोर्ड मास का रूल बताया है, सबसे पहले ब्रैकेट्स आपने क्लियर करना है। ब्रैकेट के अंदर जो वैल्यू दी गई है इसमें आपने फॉर्मूला लगाना बोर्ड मास का, मतलब पहले ब्रैकेट सॉल्व होगा। जैसे यहाँ पर आपका होगा ये तीन आएगा और यहाँ पर दो आएगा, तो ये आपका सॉल्व करके आ जाएगा। ये भी मैंने आपको बताया था कि ये वाला बड़ा ब्रैकेट है, इसे सबसे लास्ट में किया जाता है, और ये मंझला, तो ये आपका प्लस करके यहाँ पर आ जाएगा पाँच। और इसके बाद सॉल्व करते हैं बड़े ब्रैकेट को। तो मंझले ब्रैकेट से हम इसे सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर इसे डिवाइड करेंगे तो एक आ जाएगा। तो जैसे कि मैंने आपको बताया था यहाँ पर कोई साइन नहीं दिया गया है, तो उसके बाद यहाँ पर हमारा क्या होगा, जो एक है उसे सॉल्व करेंगे। जैसे दो से एक को यहाँ पर हम इसे गुणा करेंगे तो यहाँ पर हमारे पास जो वैल्यू आएगी वो है सिक्स ऑफ टू। जब इसे गुणा करेंगे तो एक आ जाएगा, और सिक्स ऑफ टू का मतलब होता है गुणा करना, और ये भाग से पहले होगा क्योंकि जहाँ पर ऑफ आता है वो पहले होगा। तो ये हमारा आ जाएगा बारह। तो इस तरह से हमारा जो आंसर आ जाएगा वो आएगा एक बटा दो। अब बहुत से बच्चे सोच रहे होंगे एक बटा दो कैसे आया, मैंने आपको बताया है जो भाग है वो इस तरह से होता है, मतलब ये वाली वैल्यू नीचे चली जाती है, तो आपका इस तरह से आ गया एक बटा दो। तो ये हो चुका आपका पहला क्वेश्चन। अब करते हैं दूसरे क्वेश्चन को। तो दूसरे क्वेश्चन में भी यही था, सबसे पहले मैंने आपको बताया है वी बोर्ड मास के अनुसार सबसे पहले आपने ब्रैकेट सॉल्व करने हैं। तो यहाँ पर अगर तीन जाएगा तो यहाँ पर तीन बचेगा, और यहाँ पर अगर आप इसे डिवाइड करेंगे तो दो बचेगा, और जब आप इसे इससे सॉल्व करोगे तो ये गुणा होगा इससे, तो ये अठारह बन जाएगा और ये इससे बारह बन जाएगा। तो यहाँ पर जो हमारा आंसर आएगा, उसके बाद हम यहाँ से इसको इसे गुणा करेंगे तो सबसे पहले जो हमारा आंसर यहाँ पर आएगा, मैं इसे सीधे सॉल्व करता हूँ, तो छत्तीस भाग अठारह, और यहाँ पर जो वैल्यू आएगी वो आएगी यहाँ पर हमारी बारह आएगी, ये जो वैल्यू आएगी वो हमारी बारह आएगी। तो अब आपने इसे सॉल्व करना है, जैसे यहाँ से इसे मल्टीप्लाई करेंगे तो इसके ये चला जाएगा दो से, तो यहाँ पर बोर्ड मास के रूल के अनुसार सबसे पहले हम डिवाइड करेंगे, फिर यहाँ पर प्लस आएगा तो ये हमारा सात बन जाएगा, ये हमारा सात बन जाएगा क्योंकि एक यहाँ पे है और प्लस छः यहाँ पर है, तो माइनस बारह करेंगे तो ये हमारा माइनस पाँच बन जाएगा। तो आंसर आएगा तो यहाँ पर और यहाँ आपको पता होगा चार कैसे आया, छः से दो माइनस किया तो यहाँ पर हमारा चार बटा माइनस पाँच, जो कि माइनस चार बटा पाँच हमारा आंसर आ जाएगा। ये है हमारा आंसर। तो ये थे जो कल के क्वेश्चन मैंने आपको बताए थे कि क्या करना है, कैसे करने हैं। जो आज मैं आपको करवाने वाला हूँ वो है फ्रैक्शन भिन्न। इसमें सबसे पहले क्या होता है आपको पता होगा कि एक वैल्यू दी जाती है, जैसे यहाँ पर दी गई है चार बटा पाँच, इसे फ्रैक्शन कहा जाता है। ऊपर वाले को अंश कहा जाता है, जिसे इंग्लिश में न्यूमरेटर कहा जाता है, इसे न्यूमरेटर कहा जाता है, और इसे नीचे वाली संख्या को हर कहा जाता है, जिसे कि डिनोमिनेटर कहा जाता है, इसे डिनोमिनेटर कहा जाता है। अब यहाँ पर आपको सबसे पहले इसका मतलब समझना होगा कि चार बटा पाँच का मतलब क्या है। तो चार बटा पाँच का मतलब है कि कोई भी चीज़ है वो पाँच है और उसका चार हिस्सा हमें ऊपर मिल रहा है। जैसे सबसे पहले कहा गया है कि राम को, जैसे क्वेश्चन में कहा गया होगा कि राम को कुल लाभ में चार बटा पाँच लाभ मिला, तो इसका क्या मतलब है? चार बटा पाँच का मतलब क्या है? पाँच का मतलब है ये कुल संख्या पाँच है, जो कुल संख्या है वो पाँच है, और जो बटे में है चार, ये उसे प्राप्त हो रहा है। तो नीचे वाली होती है कुल संख्या और ऊपर वाली जो उसे मिल रही है, तो ये है बटे का मतलब। तो अब मैं आपको एक क्वेश्चन कराता हूँ, जैसे जो क्वेश्चन पेपर में आता है कभी कभार, जैसे यहाँ पर जो क्वेश्चन है यहाँ कहा होगा कि इसे अब सॉल्व करना है, क्योंकि ये भी सरलीकरण के अंतर्गत ही आता है, तो आपको कहा जाएगा कि इसे अब आपने सॉल्व करना है। तो कैसे करना है? सबसे पहले आपने देखना है कि जो हर है, जो डिनोमिनेटर की वैल्यू है, उसे आपने एक समान लाना है। अब इस वैल्यू को एक समान लाने की जो प्रक्रिया होती है उसे तुल्यांक कहा जाता है। इसका मतलब होता है जो हमारे हर हैं इसे बराबर लाना। तो सबसे पहले आपने हर को ऐसी संख्या से गुणा करना है या फिर एक ऐसी संख्या ढूंढनी है, छोटी से छोटी संख्या ढूंढनी है जो इन सभी हरों से मल्टीप्लाई हो जाए, जो मतलब उससे डिवाइड हो जाए, जो उससे भाग हो जाए। जैसे सबसे छोटी वैल्यू यहाँ पर अगर हम देखें जो पाँच और पंद्रह और दस से जो डिवाइड हो जाएगी, जैसे वो है तीस। तीस आपका पाँच से भी कट रहा है, ये आपका पंद्रह से भी कट रहा है और ये दस से भी कट रहा है। ये सबसे छोटी वैल्यू है जो इन सभी से कट रही है। तो सबसे पहले आपने क्या करना है कि इन्हें आपने तीस बना लेना है। तो इसे तीस बनाने के लिए हमें क्या करना होगा, हमें इसे छः से गुणा करना होगा, इसे दो से गुणा करना होगा, उसे तीन से गुणा करना होगा। जिस संख्या से आप इसे गुणा कर रहे हैं उसी से आपने ऊपर भी गुणा कर देना है। जैसे यहाँ पे छः से ही गुणा होगा, यहाँ पे दो से गुणा होगा और यहाँ पर तीन से गुणा होगा। आप इसे एलसीएम करके भी कर सकते हैं, लेकिन एलसीएम में आपका लंबा तरीका जाता है, ये आपका एक शॉर्ट ट्रिक जैसा ही है। तो यहाँ पर अगर आप सॉल्व करोगे तो यहाँ पर आपका आएगा चौबीस बटा तीस, और यहाँ आपका आएगा चौदह बटा तीस, और यहाँ आएगा चौबीस बटा तीस। जब आप इसे सॉल्व करोगे तो ये आपका बन जाएगा बटा में तीस। अब आपको पता है हर समान है तो ये जमा आपस में हो सकते हैं, अंश की वैल्यू आपस में जमा आसानी से हो सकती है। तो जब आप इसे जमा करोगे तो ये आपके पास बन जाएगा, तो ये आपके पास अगर 24 को हम 14 में जोड़ें तो ये आपके पास हो जाएगा अट्ठाईस, अट्ठाईस तो अठतीस, अठतीस में अगर आप 24 को जोड़ें तो ये हो जाएगा बयालीस तो बासठ, तो ये आपका बासठ बन जाएगा। जब आप इसे डिवाइड कर लोगे तो ये आपका थर्टी वन और ये पंद्रह बटा इकतीस आपका आंसर आ चुका। तो इस तरह से आपकी फ्रैक्शन वाली वैल्यू हो जाती है। अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। जैसे अगर मान लीजिए आपके पास फ्रैक्शन में वैल्यू दी गई है और वहाँ पर कुछ इस तरह की वैल्यू दी गई है, जैसे मान लीजिए यहाँ पर दिया गया है छः सही एक बटा दो प्लस तीन सही एक बटा चार और भाग में दी गई है दो सही तीन बटा पाँच और चार बटा पाँच से इसे गुणा करना है। तो यहाँ पर सबसे पहले रूल तो वही लगेगा जो कि बोडमास का है। तो यहाँ पर हमने क्या करना है कि तो सबसे पहले इसे हम यहाँ पर सॉल्व करेंगे। जैसे अगर आपको पता है कि जब आपके पास इस तरह की वैल्यू दी गई है तो आप इसे इससे गुणा करोगे और इसको इससे जमा करोगे। जैसे जो ये है ये बनेगा आपका छः दूने बारह, बारह में एक जमा होगा तो ये बन जाएगा आपका तेरह बटा दो। हमेशा इससे इसको पहले गुणा करें, फिर इसको जो गुणा करके वैल्यू आती है उसे प्लस करें। तो यहाँ पर चार तीन बारह और यहाँ पर आ जाएगा चार और भाग में है यहाँ पर पाँच दूने दस, तो तेरह बटा पाँच और यह पर इतना ही रहेगा। जब आप किन्हीं दो भिन्नों का भाग दे रहे होते हो, अगर आप उसे उल्टा लिख दें तो वो गुणा में बदल जाता है। यहाँ मैं आपको करके दिखाता हूँ। जैसे तेरह बटा दो है तो यहाँ पर हमारे पास दो भिन्न है, एक तो तेरह बटा चार, इसका हम भाग दे रहे हैं तेरह बटा पाँच से। लेकिन अगर हम इसे इस भिन्न को उल्टा लिख दें, मतलब इसे अगर हम पाँच बटा तेरह लिख दें तो ये गुणा में परिवर्तित हो जाता है। तो यहाँ चार बटा पाँच। अब इसे सॉल्व करना काफ़ी आसान है। जैसे तेरह से तेरह गया, चार से चार को काटेंगे और पाँच से पाँच को, और यहाँ पर एक बचेगा हमारे पास। तो जो हमारे पास यहाँ पर अब संख्या बचेगी वो बचेगी एक। तो इसे जब आप करोगे, इसे सॉल्व करने पर आपके पास आ जाएगा पंद्रह बटा दो, जिसे आप अगर ऑप्शन में यही दिया है तो ये आंसर होगा। अगर आप इसे डिवाइड कर लोगे तो ये आएगा आपके पास सेवन पॉइंट फाइव। तो अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अब मान लीजिए पेपर में ऐसा क्वेश्चन आया है और आपसे कहा है कि आप इसे सॉल्व करें। आपने एक चीज़ ध्यान में रखनी है, ये वाली संख्या अलग होती है और ये इसमें जोड़ी होती है। जैसे हम इसे इस तरह से लिख सकते हैं, जैसे ये जो ये वैल्यू दी गई है हम इसे इस तरह से भी लिख सकते हैं कि ये पंद्रह प्लस दो बटा सात है। अगर आप इस तरह से लिखोगे तो, तो भी ये गलत नहीं है। हम इसे इस तरह से भी लिख सकते हैं कि सात जमा पाँच बटा सात। हम इस तरह से भी लिख सकते हैं कि तेईस में जमा हुआ है तीन बटा चार, और हम इस तरह से भी लिख सकते हैं कि पाँच में जमा हुआ है एक बटा चार। तो आप क्या करोगे कि जो ये वैल्यू है इसे आप पहले जमा कर दें। इसे आप जमा करोगे तो जो आपके पास आंसर आएगा वो आपके पास आएगा पंद्रह में अगर आप सात जोड़ोगे तो ये हो जाएगा आपके पास बाईस, बाईस में ये जाएगा तो ये हो जाएगा आपके पास पैंतालीस, पैंतालीस में तो पाँच जोड़ोगे तो ये पचास बन जाएगा, तो ये पचास हो जाएगा। और जो हमारे पास जमा करने को बचता है वो बचता है दो बटा सात, पाँच बटा सात, तीन बटा चार, एक बटा चार। अगर आप क्वेश्चन को ध्यान से देखोगे तो इन दोनों के हर समान है और इन दोनों के हर भी समान है, तो ये आपस में जमा आसानी से हो जाएंगे। तो ये कैसे होंगे, तो यहाँ पर आपका आएगा पचास जमा में ये बन जाएगा आपका सात बटा सात और ये बन जाएगा चार बटा चार, यहाँ एक आएगा और यहाँ भी एक आएगा, तो ये आपके पास हो जाएगा फिफ्टी टू, क्योंकि एक यहाँ से बच रहा है एक यहाँ से बच रहा है तो इसका जमा हो जाएगा, तो ये दो बन जाएगा और इसका आंसर फिफ्टी टू आ जाएगा। तो इस तरह से भी आप क्वेश्चन को कर सकते हो। आप क्वेश्चन को उस तरह से करें जिससे आप क्वेश्चन को और भी आसान बना सकें। अब बात करते हैं यहाँ पर अगले मेथड की। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा, जैसे जो ये पंद्रह बटा सात है इसका जो मिक्स फ्रैक्शन होगा, इसका जो मिक्स फ्रैक्शन है वो हम इस तरह से भी लिख सकते हैं। जैसे इसे अगर हम भाग देंगे तो ये हमारे पास आएगा दो सही एक बटा सात। ये इसका मिक्स फ्रैक्शन है। मिक्स फ्रैक्शन कैसे, अगर हम दो से सात को गुणा करेंगे और एक जमा करेंगे तो हमारे पास पंद्रह बटा सात ही आएगा। तो ये हमारा मिक्स फ्रैक्शन है। अगर यहाँ पर क्वेश्चन में ये पूछा जाता कि जो दो बटा सात है, जैसे मान लीजिए क्वेश्चन अगर इस तरह से आता कि दो है इसमें माइनस करना है एक बटा सात, तो आप कैसे करोगे? बहुत ही आसान तरीका होता है। आपने क्या करना, आपने सबसे पहले इसे इसको भाग देना, क्या माफ़ कीजिए, इसे आपको गुणा करना है। जैसे सात को आपसे दो से गुणा करना है तो ये चौदह आएगा, चौदह में आपने माइनस एक करना है तो ये आपके पास आएगा तेरह बटा सात। ये तो छोटी सी वैल्यू थी जिसमें आप इस तरह से गुणा करके आप माइनस कर सकते हो। लेकिन अगर आपके पास कुछ इस तरह की वैल्यू दी गई, इसमें आपने मान लीजिए आपके पास वैल्यू दी गई है और आपने इसमें माइनस करना है दो बटा तेरह, तो अब आप इसको तेरह से आप पाँच सौ तिरसठ को गुणा करने लगोगे तो ये काफ़ी लंबा प्रोसेस बन जाएगा, ये काफ़ी टाइम कंज्यूमिंग भी होगा। तो आपने क्या करना है, इसकी जो शॉर्ट ट्रिक होती है आपने इस तरह से करना है। आप इसे इस तरह से लिख सकते हो, आप पाँच सौ बासठ प्लस एक इस तरह से आप इसे लिख सकते हो माइनस दो बटा तेरह। अब ये मैंने क्यों किया, क्योंकि ये जो है वो एक की वैल्यू है, तभी तो यहाँ पर आधे में लिखा गया है। तो यहाँ पर हम एक इससे बाहर निकालेंगे, जिससे कि हम इसे तेरह से गुणा करेंगे। अगर आप इसे तेरह से गुणा करोगे तो जो हमारे पास वैल्यू आएगी वो आएगी तेरह, तेरह में माइनस दो करोगे तो ग्यारह, तो हमारे पास इसका जो आंसर आ जाएगा वो आएगा पाँच सौ बासठ प्लस में होगा, क्योंकि यहाँ पर हमारे पास बचेगा ग्यारह बटा तेरह। तो हम इसे इस तरह से भी लिख सकते हैं। तो ये तरीके होते हैं इन्हें माइनस या फिर प्लस करने के। अब जैसे मान लीजिए एक वैल्यू आपके पास दे दी जाती है, अगर आपके पास इतनी बड़ी वैल्यू दे दी जाए, इसमें आपने माइनस करना है आठ बटा सत्रह, तो ये काफ़ी लंबा समय लेगा। लेकिन इसकी जो शॉर्ट ट्रिक होगी, आपने क्या करना है, आपने इस तरह से इस क्वेश्चन को करना है, यहाँ पर प्लस में एक फिर माइनस आठ बटा सत्रह। तो इसे सॉल्व करके आपके पास जो आंसर आएगा वो आएगा, ये आएगा नौ बटा सत्रह। ये नौ बटा सत्रह कैसे आया, जैसे यहाँ पर सत्रह यहाँ पर इससे गुणा होगा, फिर सत्रह में माइनस आठ होगा, जो हमारे पास वैल्यू बचेगी नौ बटा सत्रह, तो आप यहाँ पर इसे जोड़कर लिख सकते हो। अभी आपको पता लग जाएगा कि मैं आपको ये क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि जो आने वाले क्वेश्चन है वो इस पर आपके बेस्ड होंगे। अब एक चीज़ आपको पता होगी फ्रैक्शन की, जैसे मान लीजिए आपके पास एक बटा दस है तो आप इसे लिख सकते हो ज़ीरो पॉइंट एक, और आपके पास अगर एक बटा सौ है तो इसे लिख सकते हैं ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो एक। इसी तरह से एक बटा हज़ार है तो इसे हम लिख सकते हैं ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो वन। तो अब जैसे मान लीजिए आपके पास यहाँ पर स्क्वायर रूट का कोई क्वेश्चन आ जाता है, आपके पास आ जाता है कि आपने सौ का रूट निकालना है। रूट का मतलब क्या होता है कि रूट के अंदर की वैल्यू को दो बराबर भागों में तोड़ना। जैसे यहाँ पर सौ है तो इसे दो बराबर भागों में तोड़ना, तो यहाँ पर इस तरह से इसे तोड़ा जाएगा। तो इस इन दो में से एक को लिखा लिखेंगे तो यहाँ पर ये आपका सॉल्व हो जाएगा। तो इस तरह से होता है। अब अगर आपसे क्वेश्चन में पूछा जाए कि आपने इसका रूट निकालना है, अब क्वेश्चन में पूछा जाए कि इसका रूट निकालना है तो ये कैसे निकालोगे, तो ये भी बिल्कुल ऐसा ही होगा। इस वैल्यू को आपके इस वैल्यू को दो बराबर भागों में बांटना होगा। तो दो बराबर भाग इसके किस तरह से होंगे, तो इसके दो बराबर भाग होंगे आपके, एक तो होगा zero point zero one into zero point zero one, ये आपके दो बराबर भाग हो जाएंगे, जिसमें आपका जो आंसर निकल कर आएगा वो आएगा ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन। कई बार क्वेश्चन में इस तरह का क्वेश्चन भी आता है, पेपर में आता है कि इसका आपकी जो वैल्यू फाइंड करनी होती है कि इसका रूट निकालना होता है आपने, तो इसका रूट आपका इस तरह से आएगा। रूट का मतलब ही होता है कि किसी भी अंदर वाली संख्या को दो बराबर भागों में तोड़ना, जिससे गुणा करने पर वही संख्या आए और उसे इस तरह से तोड़ना। तो ये आप समझ गए होंगे। तो अब ले चलता हूं मैं आपको क्वेश्चन की ओर कि मैं आपको ये अब हम इस क्वेश्चन को करते हैं। तो सबसे पहले आप देखोगे यहाँ पर एक वैल्यू दी गई है रूट में 1.3 प्लस तेरह सौ प्लस ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन थ्री। तो अब आप सबसे पहले क्या करोगे, आप आपने जो ये क्वेश्चन दिया गया है, जैसे यहाँ पर आपके पास दिया है 1.3 फिर प्लस तेरह सौ प्लस ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन थ्री।
इसमें आपने सबसे पहले दशमलव को हटाना है। तो आप देख सकते हो अगर आप यहाँ पर बटे में दस लिख लोगे दशमलव हट जाएगा। लेकिन क्या आपको दस का रूट पता है? दस का रूट बहुत मुश्किल होता है निकालना है। तो इसमें आपने क्या करना है, आपने सौ लेना है। अगर यहाँ पर सौ मानकर चलोगे तो सौ का रूट हमें पता है। तो सबसे पहले इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। अगर आप यहाँ पर रूट वन पॉइंट थ्री को सौ से गुणा यहाँ पर करोगे और बटे में सौ लिख दोगे तो ये सॉल्व हो जाएगा। और यहाँ पर तेरह सौ और यहाँ पर हमें तीन जीरो की आवश्यकता है, लेकिन हमें एक हज़ार का रूट पता नहीं है, तो हम दस हज़ार यहाँ पर मानकर चलेंगे। हम ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन थ्री को गुणा करेंगे दस हज़ार से और नीचे भी दस हज़ार लिख लेंगे। तो ऐसा करने पर होगा क्या, इससे आपका क्वेश्चन ज़्यादा आसान हो जाएगा। जो ऊपर आपकी वैल्यू है वो बन जाएगी आपकी एक सौ तीस बटा सौ, ये तेरह सौ का तेरह सौ ही, ये आपका बन जाएगा तेरह सौ तीस बटा दस हज़ार। तब आप यहाँ पे क्वेश्चन में देख सकते हो कि हमारे पास जो 130 का 130 का जो हमारे पास यहाँ पर रूट का मान दिया गया है वो ग्यारह सौ, वो ग्यारह चालीस दिया गया है, वो ग्यारह दशमलव चार जीरो दिया गया है। और रूट तेरह का हमारे पास मान दिया गया है three point six zero five. तो सबसे पहले क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे कि हमारे पास जो आ रहा है, जो हमारे पास ये क्वेश्चन है, इसमें एक सौ तीस बटा सौ, तो जैसे कि मैंने आपको बताया 130 का रूट हमारे पास ग्यारह दशमलव चालीस बताया गया है। तो 130 का जो हमारे पास रूट आएगा वो आएगा ग्यारह दशमलव चालीस और 100 का रूट हमारे पास 10 आ जाएगा। ये मैंने आपको पहले बताया है कैसे आता है। अब आप यहाँ देख सकते हो 1300। क्या मैं इस 1300 को इस तरह से लिख सकता हूँ? क्या मैं इस 1300 को इस तरह से लिख सकता हूँ? तेरह गुणा सौ है तो 1300 ही ये आएगा इसी तरह से। तो आप देखोगे कि यहाँ पर बताया गया है कि जो हमारे पास तेरह का रूट है वो तीन दशमलव छः जीरो पाँच है। तो जब आप तेरह का रूट निकालोगे तो ये आएगा तीन दशमलव छः जीरो पाँच और सौ का रूट निकल कर आएगा हमारे पास दस, जिससे कि जो ये क्वेश्चन है, जैसे तेरह का रूट हमारे पास तीन दशमलव छः जीरो पाँच आएगा, इसमें हम गुणा कर देंगे सौ के रूट का जो कि दस है, जो जिससे हमारे पास वैल्यू आ जाएगी छत्तीस दशमलव जीरो पाँच। तो ये आ जाएगा हमारे पास छत्तीस दशमलव जीरो पाँच। आगे हमारे पास ग्यारह सौ तीस दिया गया है। अब 1130 के संदर्भ में हमें बताया नहीं गया है कि इसमें रूट क्या निकलेगा। तो सबसे पहले अगर आप इसे ध्यान से देखोगे, माफ़ कीजिएगा ग्यारह सौ तीस नहीं, ये एक सौ तीस आएगा, क्योंकि यहाँ पर zero point zero one three है। तो यहाँ पर तीन ज़ीरो तो आपकी इसी के लिए लग गई, इसे बाहर निकालने में लग गई तेरह को, और एक ज़ीरो आपकी यहाँ पर आएगी क्योंकि हमने इसे दस हज़ार से गुणा किया है। तो यहाँ पर एक सौ तीस आएगा। तो एक सौ तीस का जो रूट हमारे पास दिया गया है, आपको पता होगा एक सौ तीस का रूट हमारे पास ग्यारह पॉइंट चालीस दिया गया है। तो एक सौ तीस का रूट हमारे पास ग्यारह दशमलव चालीस आएगा और दस हज़ार का रूट हमारे पास सौ आएगा। तो इसमें आपको पता लग चुका होगा कि अब वैल्यू क्या आएगी। इसकी वैल्यू यहाँ पर दो ज़ीरो यहाँ है तो दो ज़ीरो छोड़कर यहाँ पर पॉइंट लगेगा, जिससे हमारी जो वैल्यू है वो बन जाएगी ज़ीरो दशमलव ग्यारह चालीस। और जब आप इसे सॉल्व करोगे तो ये हमारे पास बन जाएगा one point one four zero plus three six point zero five plus zero point one one four zero. अब जब आप इस संख्या को गुणा करोगे, अब जब आप इस संख्या को आपस में जमा करोगे तो सबसे पहले हमारे पास दिया गया है छत्तीस दशमलव ज़ीरो पाँच, इसे प्लस करेंगे हम एक दशमलव एक चार ज़ीरो से, फिर हम जमा करेंगे इसको ज़ीरो दशमलव एक एक चार ज़ीरो से, तो ये हमारे पास आ जाएगा ज़ीरो, ये चार, ये ज़ीरो, ये तीन पॉइंट सेवन। तो अप्रॉक्सीमेट हमारे पास जो आंसर आएगा वो आएगा सैंतीस दशमलव तीन सौ चार, तीन ज़ीरो चार। तो जो ऑप्शन यहाँ पर दिया गया है वो है ये वाला, तो सैंतीस दशमलव ज़ीरो, सैंतीस दशमलव तीन ज़ीरो चार, ये हमारा आंसर आ जाएगा। आप आई होप आपको पता लग चुका होगा ये कैसे किया। अगर नहीं समझ आया तो आप वीडियो को फिर से देख सकते हैं, जिससे आपको समझ आ ही जाएगा दूसरी बारी में। तो अगला क्वेश्चन करते हैं। तो अगला क्वेश्चन ये है हमारे पास, ये तो काफ़ी इजी क्वेश्चन है। सबसे पहले आपने जो वैल्यू दी गई है इसे आपने इसका पॉइंट निकाल देना है। तो सबसे पहले आप यहाँ करोगे तो अगर आप यहाँ पर इसका पॉइंट निकालोगे तो ये एक बटा सौ आएगा, ये आपके पास इक्यासी बटा सौ आएगा, तो ये आपके पास आ जाएगा एक सौ इक्कीस बटा सौ। और जब आप इसे करोगे तो ये आपके पास आ जाएगा नौ बटा, ये आ जाएगा आपके पास, यहाँ पर आपको दस हज़ार का ही मल्टीप्लाई करना होगा, तो ये आपके पास इस तरह की वैल्यू आ जाएगी। अब आपने इसे सॉल्व करना है, आपको पता होगा इसका रूट कितना होता है। जैसे एक का रूट तो एक ही आएगा, लेकिन जो सौ है ये आपका बन जाएगा एक बटा दस, ये नौ का रूट है, ये नौ का रूट है तो ये आएगा आपके पास नौ बटा दस, ये आपके पास आ जाएगा ग्यारह बटा दस और इसका बन जाएगा तीन बटा सौ। तो इस वैल्यू का अब आपने सॉल्व करना है।
इसे सॉल्व कैसे करोगे, ये आपके पास बन जाएगा 0.1 जो मैं पहले आपको वीडियो में बता रहा था। ये आपके पास आ जाएगा 0.9, ये आपके पास आ जाएगा 1.1, ये आपके पास आ जाएगा 0 पॉइंट, तो यहाँ पर दो छोड़ के ज़ीरो लगेगी, तो यहाँ पर दो छोड़कर पॉइंट के बाद दो ज़ीरो लगेगी। अब आप इसे यहाँ पर जमा करोगे। कई व्यक्तियों को दशमलव जमा करना नहीं आता तो मैं उन्हें सिखा देता हूँ। सबसे पहले आपने क्या करना है, 1.1, तो जो पॉइंट के बाद की वैल्यू उसे आपने लिख लेना है। जैसे यहाँ पर पॉइंट के बाद क्या क्या यहाँ पर है, जैसे कि एक 0.1, 0.9, आगे देखोगे तो आगे है 0.003, 0.003, तो आपने भी यहाँ पर ज़ीरो मानकर चलना है। तो जब आप इसे निकालोगे तो ये आपके पास आ जाएगा 3, ये आपके पास आ जाएगा 10, तो एक दशमलव दो, दो दशमलव एक तीन, तो जो आपका आंसर है वो है दो दशमलव एक तीन, मतलब आपका बी ऑप्शन ठीक है। इस तरह के क्वेश्चन भी कई बार एग्जाम में पूछे जाते हैं, क्योंकि पुलिस में बहुत बार ऐसे क्वेश्चन पूछे गए हैं जिससे विद्यार्थी कंफ्यूज हो जाता है, उसे पता नहीं लगता ये कैसे करना है, तो आपने इसी तरह से इसे करना है। अब अगले क्वेश्चन की ओर चलें तो अगले थोड़े से एडवांस लेवल के क्वेश्चन हैं। अगर आप इस क्वेश्चन को देखते हो तो सबसे पहले मैं आपको इसका बेसिक तरीका बताऊंगा, फिर मैं आपको इसकी शॉर्ट ट्रिक बताऊंगा जिसमें मैं आप, जिसमें आप इसे शायद 3 से 4 सेकंड के अंदर इस पूरे क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो। लेकिन पहले मैं आपको बेसिक बता देता हूं। जैसे आप अगर सीरियल वाइज करोगे तो इसे आप कैसे करोगे कि आपने सबसे पहले इसका स्क्वायर रूट स्क्वायर निकालना है। तो जैसे 0.1 का स्क्वायर क्या होता है, ये होता है आपके पास zero point zero point zero one, और ये हो जाएगा आपके पास, आपने सीधी सी बात याद रखनी है, जहाँ पर दो ज़ीरो है और अगर उसे दो से गुणा कर रहे हैं तो वहाँ पे 4 आ जाएगा। मतलब जैसे यहाँ पर 0.1 2 3 और अंत में 1, क्योंकि 1 का गुणा 1 ही होता है तो ये 4 आ जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो आगे है 6 वैल्यू, 6 को अगर आप 3 वैल्यू, 3 को अगर आप 2 से करोगे, क्योंकि आगे पॉइंट के बाद 3 संख्या लिखी गई है 0 0 9, तो आप 3 से 2 से उसे गुणा करें तो 6 आ जाएगा। तो यहाँ पर 6 वैल्यू आएगी, 6 संख्या यहाँ पर पॉइंट के बाद आएगी, 1 2 3 4। अब 5 और 6 में आपका 9 का स्क्वायर आपका 81 होता है, तो ये आपका ये आएगा। बटे में आपने नीचे भी यही करना है, इसी तरह से चलेगा। जैसे यहाँ पर 2 है तो यहाँ पर 4 आ जाएगा, पॉइंट के बाद 4 संख्याएं आएगी, तो ये 4 आ चुकी। यहाँ पर 3 है तो यहाँ पर 6 आएगी पॉइंट के बाद, और यहाँ पर जैसे कि यहाँ 4 है तो यहाँ 8 आएगी पॉइंट के बाद, एक, एक दो तीन चार पाँच छः सात और आठ में आपका 80 बनाएगा, क्योंकि ये 9 का स्क्वायर है, तो यहाँ पर 9 का स्क्वायर जो होता है वो 81 हो जाता है।
तो अब आप इस क्वेश्चन को आप करोगे तो अगर आप इसे जमा करोगे, ये मैं आपको बेसिक लेवल का बता रहा हूँ, इसके बाद मैं आपकी इसकी शॉर्टकट ट्रिक बताऊंगा जिसमें मैं आप, जिसमें आप इसे दो सेकंड में ही सॉल्व कर पाओगे। अभी मैं आपको इसका बेसिक बता रहा हूँ। तो इसमें आप जब इसका जमा करोगे तो ऊपर वाली वैल्यू का, तो ये आपके पास आएगा zero point zero one zero one eight one upon zero point one zero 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 one zero one eight one. अब आपको पता है अगर आप इस दशमलव को हटाना चाहोगे तो आपको इतने ही ज़ीरो नीचे लगाने होंगे। तो यहाँ पर हमारे पास जो वैल्यू है वो छः है, तो यहाँ पर हमने छः वैल्यू नीचे पुट करनी है और यहाँ पर हमारे पास आठ है, तो यहाँ पर हमने आठ संख्याएं ऊपर लिखनी है। तो सबसे पहले यहाँ पर हमने आठ ज़ीरो डालनी है। तो इससे क्या हो जाता है, जो आपका पॉइंट है वो हट जाता है। ये शायद आपको पता होगा, इससे आपका पॉइंट हट जाएगा। जब आप इसे जब आप इसे अब मल्टीप्लाई करोगे तो आप देख सकते हो ये ज़ीरो तो कुछ है नहीं, तो, तो ये आपकी असली वैल्यू आ रही है, तो इससे ये जा रहा है। और यहाँ पर आप देखोगे कि छः ज़ीरो है और यहाँ पर भी छः ज़ीरो कट हो जाएगी, तो आपका जो बच रहा है वो आपका बच रहा है सौ, रूट सौ बच रहा है। और रूट जो सौ होता है उसका जो आंसर आता है वो दस आएगा। तो ऑप्शन में जहाँ पर दस है वो आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा। अब आपको मैं इसकी शॉर्टकट ट्रिक बताता हूँ जिसमें आप बहुत ही कम समय में इस क्वेश्चन को कर पाओगे। जैसे सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ आपने करना क्या होगा। सबसे पहले आपने क्वेश्चन देखना है। अगर आप इस क्वेश्चन को देखते हो तो यहाँ पर जो अंतर है आप देखोगे कि यहाँ पर ज़ीरो पॉइंट एक है और यहाँ पर ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो एक है, यहाँ पर ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो एक है, यहाँ पर ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो एक है। मतलब यहाँ पर एक संख्या है, ऊपर एक दी गई है, नीचे दो दी गई है, तो मतलब जो डिफरेंस है वो एक का है। जैसे यहाँ पर आप दो देखेंगे, यहाँ दो दी गई है और नीचे तीन दी गई है, यहाँ पर तीन दी गई है तो यहाँ पर चार दी गई है। डिफरेंस जो है केवल एक संख्या का है, मतलब एक बटा ज़ीरो पॉइंट एक का और जो स्क्वायर में है यहाँ पर, तो इसका डिफरेंस है। आपने क्या करना है, आपने इसको स्क्वायर में सबसे पहले बदलेंगे। अगर आप इसका आप स्क्वायर निकालोगे तो ये आपके पास आ जाएगा, इसका स्क्वायर निकालोगे तो ये आपके पास आ जाएगा ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन। अब आपने इसके ज़ीरो, अगर आप इसने दशमलव से हटाना है, आपने इस दशमलव को हटाना है तो ऊपर आपको दो ज़ीरो लगानी पड़ेगी, तो ये आपके पास ऊपर आ जाएगा सौ बटा एक। तो इसका रूट जब आप निकालोगे तो ये आपके पास आ जाएगा दस। तो ये इतने आसान आपका क्वेश्चन था, इतने आसानी से आप इसे कर सकते थे। जैसे अब आप एक अगला क्वेश्चन देखोगे, यहाँ पर भी आप देखोगे कि जो डिफरेंस है वो एक का है। जैसे ऊपर लिखा गया है सिक्स पॉइंट वन, तो नीचे लिखा गया है ज़ीरो पॉइंट सिक्स वन। यहाँ सिक्स सिक्सटी वन पॉइंट वन है तो यहाँ पर सिक्स पॉइंट वन वन है, तो मतलब दशमलव एक पॉइंट का यहाँ पर गैप है। यहाँ पर भी ज़ीरो पॉइंट वन का डिफरेंस है। स्क्वायर में है तो यहाँ पर भी आप ऐसा ही करोगे, इसे सबसे पहले दशमलव हटाना हो, सबसे पहले आप इसे स्क्वायर में कन्वर्ट करोगे तो ये आपके पास आ जाएगा पॉइंट ज़ीरो वन।
तो ये आपके पास आ जाएगा ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन। अब आप इसका दशमलव अगर निकालोगे तो ये आपके पास आ जाएगा सौ बटा एक, तो इसका रूट आप निकालोगे तो दस, तो ये आपका दस आंसर आ जाएगा। आपने क्वेश्चन देखना है कि जहाँ पर भी इस तरह का डिफरेंस आ रहा है, क्योंकि ये वैल्यू बिल्कुल सेम है, यहाँ पर 0.1 का ही गैप है और साथ में स्क्वायर दिया गया है, तो इस तरह से आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो। अब अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। जो अगला क्वेश्चन है ये काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। सबसे पहले आपको मैं बता दूं, जैसे कई बार क्या होता है पेपर में आपकी इस तरह की वैल्यू दी जाती है कि जो चार हज़ार छियानवे का जो स्क्वायर जो रूट है वो हमारे पास चौंसठ है, देन द वैल्यू ऑफ, तो हमारे इसकी वैल्यू क्या होगी। तो ये जो क्वेश्चन दिया गया है तो इसकी वैल्यू क्या होगी, यहाँ क्वेश्चन में पूछा गया है कि जो ये है इसकी वैल्यू क्या होगी, अगर यहाँ पर चार चार हज़ार छियानवे का रूट अगर चौंसठ है तो इसकी वैल्यू क्या होगी। सबसे पहले मैं आपको बता दूं ये स्क्वायर रूट है, तो इसमें आपने क्या करना है, यहाँ पर जैसे यहाँ पर आपका दिया गया है, जैसे यहाँ दिया गया है चार हज़ार छियानवे का रूट है सिक्सटी फोर, तो जब आपके पास वैल्यू दी जाएगी यहाँ पर, जैसे यहाँ दी गई है चालीस दशमलव नौ छः, अगर यहाँ पर दो संख्या के बाद यहाँ पर दशमलव, जैसे यहाँ पर दशमलव के बाद दो संख्या आती है तो यहाँ आपने एक संख्या जो लास्ट से आपने काउंट करते आना है, जो लास्ट में जो आपने एक संख्या लेनी है यहाँ पर इस तरह से चार। आपको फिर से समझा देता हूँ मैं। अगर ऊपर जैसे क्वेश्चन में आपका इसके रूट दिया गया है और अगर क्वेश्चन में बोला गया है जैसे यहाँ पर कि अब इसका क्या होगा रूट, जैसे आप यहाँ देख सकते हो कि दशमलव के बाद दो संख्या है, तो यहाँ आपने इस तरह से उल्टी तरफ से आपने एक पे, जहाँ अगर यहाँ पर दो वैल्यू दी गई है तो यहाँ पर आपने एक छोड़कर दशमलव लगाना है, इस साइड से आपने एक छोड़कर दशमलव लगाना है। अब आप आगे क्वेश्चन देखोगे, अब आप आगे क्वेश्चन देखोगे कि आगे जो क्वेश्चन दिया गया है वो इस तरह से है कि जो ज़ीरो पॉइंट चार ज़ीरो नौ छः यहाँ पर चार छोड़कर दशमलव के बाद चार संख्या दी गई है, तो आपने यहाँ पर जो सिक्सटी फोर है दो छोड़कर आपने पॉइंट लगाना है। यहाँ पर चार दिया गया है तो यहाँ पर आपने दो छोड़कर पॉइंट लगाना है। अब आप आगे क्वेश्चन देखोगे कि आगे हमारे पास जो क्वेश्चन दिया गया है वो दिया गया है कि zero point zero zero four zero nine six, तो यहाँ पर आप देखोगे कि यहाँ पर छः संख्याओं के बाद छः संख्या दी गई है दशमलव के बाद, दशमलव के बाद छः संख्या दी गई है, तो यहाँ आपने क्या करना है कि यहाँ पर आपने उल्टी तरफ से इस तरह से लिखना है और तीन संख्या के बाद आपने दशमलव लगा लेना है। तो इन क्वेश्चन को आप इस तरह से कर सकते हो। जैसे अब मैं आपके इसका सॉल्यूशन बता देता हूँ। जैसे जो ये संख्या है इसका मैंने आपको बताया, अगर दो छोड़ या दशमलव के बाद अगर दो संख्या आ रही है तो आपने लेफ्ट राइट हैंड साइड से इस तरफ से एक संख्या छोड़कर दशमलव लगाना है। जैसे यहाँ पर तब आएगा सिक्स पॉइंट फोर, क्योंकि यहाँ पर दो संख्या दी गई है तो दो के बदले यहाँ पर एक ही छोड़ते हैं, प्लस यहाँ पर चार संख्या छोड़ी गई है तो आपने दो छोड़नी है तो यहाँ पर ज़ीरो पॉइंट सिक्स फोर आएगा। फिर आपने प्लस करना है। यहाँ पर आप देख सकते हो कि छः संख्याएं दशमलव के बाद है तो यहाँ पर आपने तीन संख्या लेनी है, दशमलव के बाद तीन संख्या लेनी है, तो यहाँ पर आपकी तीन संख्या इस तरह से आ जाएगी। आगे आपने प्लस करना है, आगे जो आप प्लस करोगे, यहाँ आप देख सकते हो, यहाँ आप देख सकते हो आपने प्लस करना है तो यहाँ पर जो प्लस की वैल्यू दी गई है वो दी गई है दो दो चार पाँच छः सात आठ छोड़कर दी गई है। तो यहाँ पर आपने दशमलव के बाद चार वैल्यू लिखनी है, तो मतलब आपका यहाँ आएगा ज़ीरो दशमलव ज़ीरो ज़ीरो छः चार। तो इस तरह से ये क्वेश्चन सॉल्व होगा। सबसे पहले आपने जमा करना है तो सिक्स पॉइंट फोर को आप जमा करोगे ज़ीरो पॉइंट सिक्स फोर से। अब आपने इसे जमा करना है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो सिक्स फोर, फिर zero point zero zero six four. तो आप इसकी जगह यहाँ पर ज़ीरो ले सकते हो। तो यहाँ पर आपका जो आंसर आएगा वो आएगा फोर, यहाँ पर दस बन जाएगा, यहाँ दस तो एक ग्यारह, यहाँ दस एक ग्यारह, यहाँ पर सात, तो ये आपका आ जाएगा सेवन पॉइंट। यहाँ ऑप्शन देखते हैं, यहाँ पर जो ज़्यादा क्लोज है वो है सेवन पॉइंट वन वन, तो ऑप्शन सी आपका ठीक हो जाएगा। ये ट्रिक आपकी तभी चलेगी जब आपका स्क्वायर रूट में दिया गया है, जैसे यहाँ पर स्क्वायर रूट में दिया गया है। अगर आपका यहाँ पर क्यूब आएगा तब आपने क्या करना है वो मैं आप, वो आपको आगे बताऊंगा। जैसे यहाँ पर मैंने आपको बताया कि अगर यहाँ पर स्क्वायर रूट दिया गया है और यहाँ पर अगर दशमलव के बाद दो संख्या दी गई है तो जो इसका रूट होगा तो उसमें आपने दशमलव का एक देना है पहले, उससे पहले। अब बात करते हैं क्यूब रूट की। ये तो मैंने पहले आपको बताया स्क्वायर रूट के बारे में। अब क्यूब रूट में क्या होता है, जैसे क्यूब रूट में यहाँ पर एक वैल्यू दी गई है एक लाख पचहत्तर हज़ार छः सौ सोलह, जो इसका क्यूब रूट है वो यहाँ पर दिया गया है फिफ्टी सिक्स। अब आपने क्या करना है, जैसे यहाँ पर आप देख सकते हो कि दशमलव के बाद तीन संख्या दी गई है तो यहाँ पर तीन तीन के कॉम्बो बनते हैं। स्क्वायर रूट में आपके दो कॉम्बो बनते थे, जो क्यूब रूट है इसमें तीन के कॉम्बो बनते हैं। जब यहाँ पर दशमलव के बाद तीन संख्या आएगी तो आपने राइट हैंड साइड से इस तरफ से जब तीन आ गई तो एक छोड़कर आपने यहाँ पर दशमलव लगाना है, इसके बीच में दशमलव लगाना है। आप यहाँ देख सकते हो यहाँ पर इन्होंने छः वैल्यू छोड़ी है तो इसका मतलब है यहाँ पर आएगा सिक्स फाइव, इसके बाद दशमलव। यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर नौ वैल्यू है, यहाँ पर नौ संख्या है तो यहाँ पर आएगा सिक्स फाइव ज़ीरो पॉइंट, इस तरह से। चलिए इसे सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले जैसे मैंने आपको बताया इसका क्या आएगा, इसका आएगा हमारे पास फाइव पॉइंट सिक्स, क्योंकि यहाँ पर दशमलव के बाद तीन संख्या दी गई है तो यहाँ पर तीन का कॉम्बो बनता है क्योंकि ये क्यूब रूट है। आपको शायद ये डिफरेंस तो पता होगा, क्यूब ये स्क्वायर रूट होता है और ये क्यूब रूट होता है, इसमें फ़र्क क्या होता है। तो अब देख सकते हैं आप यहाँ पर, यहाँ जो है छः का डिफरेंस दिया गया है, छः का डिफरेंस दिया गया है मतलब ये आएगा आपका सिक्स फाइव, इसके बाद पॉइंट। यहाँ देख सकते हो यहाँ पर नौ का डिफरेंस है तो यहाँ पर आपका आएगा छः पाँच ज़ीरो, इसके बाद दशमलव लगेगा। अब आप इसे प्लस करोगे तो five point six, zero point five six, और ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव सिक्स, यहाँ पर आप ज़ीरो ज़ीरो ले सकते हो, इसे प्लस करोगे तो ये आपके पास आ जाएगा छः, ये बन जाएगा ग्यारह, ये बन जाएगा बारह, तो ये आपके पास आंसर आएगा इसका सिक्स पॉइंट टू वन सिक्स। तो ऑप्शन सी आपका बिल्कुल ठीक हो जाएगा। जो आपका आंसर आएगा वो आएगा सिक्स पॉइंट टू वन सिक्स। तो ये थी आज की वीडियो के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। मुझे पता है आप बहुत कंफ्यूज होंगे, आपको ये अच्छी तरह से समझ नहीं आया होगा। आप बस यही करें कि इस वीडियो को आप दो से तीन बार देखें, जिससे आपको धीरे-धीरे बात समझ में आने लगेगी। अभी शुरुआत है, धीरे-धीरे आपको सब समझ में आने लग जाएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई होगी तो इसे शेयर ज़रूर करें, और अगर मुझसे कोई गलती हो तो कमेंट करके ज़रूर बताएं, और अपने डाउट भी आप कमेंट करके ज़रूर पूछ सकते हैं कि आपको कहाँ पर डाउट है।